मम्मी को शॉपिंग करवाने गई और खुद भी पसंद आ गए बहुत सारे lehenge. आज मैं आई हूँ अपनी मम्मी और सूरज की मम्मी के साथ शॉपिंग करने, क्योंकि इन दोनों को लेने हैं अपने लिए lehenge और हम हमेशा एक ही शॉप पर आते हैं, लेकिन हमेशा नीचे बैठते हैं। पर आज हम लोग स्पेशली गए हैं शॉप के इस फ्लोर पर जहाँ पर हम पहले कभी नहीं आए और यहाँ इन लोगों ने रखे हैं सुंदर सुंदर से lehenge. सबसे पहले ये ब्लू कलर का लहंगा भैया ने दिखाया, बट क्योंकि पूजा के लिए चाहिए तो ब्लू तो नहीं चलेगा। फिर भैया ने धीरे धीरे lehenge चालू किए लाने अलग अलग कलर के। तो ये पहले पिंक लहंगा आया एंड इसके साथ में पिंक ही चुन्नी थी, बट क्योंकि ये कलर तो मम्मियों के पास ऑलरेडी है तो उन्होंने नहीं लिया। उसके ऊपर भैया ने एक और you know pinkish tone but बहुत ही ज़्यादा लाइट एंड इसके ऊपर इन्होंने एक उसी की टोन की अलग कॉन्ट्रास्ट में ये वाइन कलर की चुन्नी दी हुई थी। एंड मम्मी ने कहा भाई ये भी मेरे पास है। तो बेसिकली इस दुकान पे जितना भी सब आइटम अवेलेबल है मम्मी के पास वैसा सब कुछ है। तो मैंने मम्मी को कहा कि फिर आप कैसे यहाँ से शॉपिंग करोगी? तो मम्मी ना ऐसे एकदम पॉइंट कर करके बता रही थी ये निकालो ये निकालो। फिर मम्मी ने एक ही पता नहीं कौन सा नाम बताया था इस lehenge का, मुझे याद नहीं है, बट मम्मी ने ये रेड लहंगा निकलवाया जो थोड़ा बनारसी टाइप में था। एंड ऑनेस्टली मुझे तो ये एक नज़र में कुछ खास पसंद आया नहीं, हालांकि मतलब ठीक लगा था, मम्मी को पसंद है तो ठीक है उनको लेना है। हमने ये साइड करवा दिया। लेकिन आप देखना कैसे कभी कभी कोई चीज़ देखने में बहुत अच्छी लगती है और पहनने के बाद नहीं लगती, आपको इस वीडियो में दिखेगा। फिर भैया ने एक एक करके बहुत सारे lehenge दिखाए। मुझे ना पर्सनली ये बनारसी येलो लहंगा बहुत ही ज़्यादा पसंद आया, मुझे बहुत अच्छा लग रहा था। पर अभी तक वो जो एक ऐसा ऐसा फीलिंग होती है ना कि यार एक बार में पसंद आ जाए, वो वाली फीलिंग आई नहीं थी। तो मैंने कहा नहीं यार भैया मज़ा नहीं आ रहा। फिर मम्मी ने ना खुद ही पॉइंट कर करके lehenge निकलवाने चालू किए और इन सब के वर्क तो बड़े सुंदर थे, जैसे इस वाले का वर्क बहुत प्यारा लग रहा है लेकिन इसका कलर कुछ खास नहीं है। तो हमने सोचा क्यों ना सूरज की मम्मी को पहना कर देखा जाए कि उन पर क्या अच्छा लगता है। तो एक एक करके सबसे पहले इन्होंने ये कुछ बड़े ही अलग कलर का लहंगा पहना जो बहुत ब्यूटीफुल लग रहा था। फिर उन्होंने ये मेरा फेवरेट लहंगा पहना जो एक yellow colour and red colour में था, ये बहुत प्यारा लग रहा था। फिर इन्होंने पहना ये पिंक कलर का लहंगा जो दोनों ही मम्मियों को काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा था, बट मतलब यार वो एक मज़ा नहीं आ पा रहा था, आंटी को भी मज़ा नहीं आ रहा था। फिर मम्मी का जो रेड कलर का लहंगा था उन्होंने वो ट्राई किया। जैसे ही लहंगा दिखने में लग रहा था ना उतना ही पहनने के बाद अच्छा नहीं लगा, I don't know why. तो फिर आंटी ने बोला नहीं यार ये तो कुछ चेंज ही करना पड़ेगा। फिर भैया ने हमें वो वाले lehenge वापस से दिखाना चालू किया जो उन्होंने शुरुआत में दिखाए थे। तो मैंने कहा भैया नहीं। जैसे ही भैया को समझ आया कि हमारा टेस्ट बिल्कुल अलग है, फिर उन्होंने हमें दिखाया ये डुअल टोन का ब्यूटीफुल लहंगा जो मुझे एक बार में पसंद आ गया। मेरी मम्मी को तो इतना ज़्यादा पसंद आया कि वो तो रेडी हो गई कि लाओ मुझ पे लगा के दिखाओ। एंड सच में ये बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल लग रहा है। लेकिन अगर आपको ऐसा लग रहा है कि ये इस दुकान का सबसे ब्यूटीफुल लहंगा है तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अभी आने वाला है एक और डुअल टोन का बहुत ही खूबसूरत लहंगा। यहाँ पर मेरी मम्मी ने एक और मतलब ऐसे पिंक एंड रेड के बीच का लहंगा ट्राई किया, बट हमें ऑलरेडी वो डुअल टोन पसंद आ गया था। फिर भैया ने निकाला ये ब्लू लहंगा जो ओ my God इतना ब्यूटीफुल लगा मुझे। I mean इसकी डुअल टोन, इस पे जो मोर बने हुए हैं, इसका colour, everything was so beautiful. Mummy ने एक और ब्लू लहंगा पहना लेकिन सच में इसमें मजा नहीं आया जितना उस ब्लू lehenge में आया था। I am in love with this lehenga. मतलब मुझे इतना अच्छा लगा कि मैंने भी ट्राई कर लिया। अब तो मन कर रहा है कि मैं इसे खरीद लूं, बट ऑफकोर्स मैं तो खरीदने आई नहीं हूँ। तो मैंने सोचा भाई एक डुअल टोन का लहंगा मेरी मम्मी ले रही है तो एक सूरज की मम्मी भी ले सकती है, इससे दोनों का कुछ कुछ सेम भी हो जाएगा बट बहुत अलग भी रहेगा। यहाँ पर हमने ये वाला डन कर दिया है सूरज की मम्मी के लिए, इन पे बहुत ज्यादा प्रिटी लग रहा था। एंड इसी के साथ इस वीडियो को एंड करते हैं।